हाय, तो देखिए आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर RGB वैल्यूज़ अगर अपने पास हो, मतलब कि colored image हो, तो आखिर हम कैसे convolution लेंगे। ये मान लीजिए अपने रेड चैनल की मैट्रिक्स है, अपने जी यानी कि ग्रीन चैनल की मैट्रिक्स, और ये है फाइनली अपने ब्लू चैनल की मैट्रिक्स। ये देखिए बेसिकली, तो मान लीजिए ये हमारी colored image है, तो ये किस प्रकार से है, हमने जैसा पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं कि आपके पास अगर colored image है तो इसका बेसिकली मतलब ये है कि एक उसकी हाइट होगी, उसकी विड्थ होगी और उसकी डेप्थ होगी, यानी कि नंबर ऑफ चैनल्स। तो एक colored image में देखिए थ्री कलर्ड चैनल्स होते हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू। तो ये सब रिप्रेजेंटेशन हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। तो अब हम ये देखते हैं देखिए कि आखिर इसके ऊपर convolution हम कैसे लेंगे। अब convolution, आप एक बार खुद वीडियो पॉज कीजिए और आप सोचिए कि convolution का आखिर filter जो हम लेते हैं उसका आखिर साइज क्या होना चाहिए। देखिए हम ऐसा पहले भी कई बार बोल चुके हैं कि हम जो बता रहे हैं बस वही पत्थर की लकीर नहीं है, इसमें आप अपने हिसाब से सोच सकते हैं और आप जो सोचेंगे वो उसमें सही या गलत जैसी कोई बात नहीं है। देखिए पूरी deep learning के साथ यही है कि इसमें कुछ भी सही या गलत नहीं है, जो चीज़ आपको एक्यूरेसी देती है अच्छी और जनरलाइज होती है अच्छे से, वो चीज़ सही है, और जो चीज़ आपको अच्छे से जनरलाइज नहीं होती है और एक्यूरेसी नहीं देती है तो वो आज की डेट में तो बहरहाल सही नहीं है। तो आपको बस एक्यूरेसी लानी है और जब आप टेस्ट सेट पे भी अच्छा कर पाएंगे तो बस आपको यही चाहिए, फिर आपको उसमें और ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है एज सच। तो अब मान लीजिए ये, मान लीजिए ये है सिक्स क्रॉस सिक्स की इमेज, तीन कलर चैनल से इसमें RGB, तो six cross six cross three हो जाएगा अब ये, ठीक है। और मान लीजिए filter जैसे हम हर बार की तरह हम यूज कर रहे हैं थ्री क्रॉस थ्री, तो ये मान लीजिए अपना filter है थ्री क्रॉस थ्री का, ठीक है। लेकिन आप बताइए कि अगर आप इसके साथ convolution लेते हैं इस पूरी इमेज का तो आप कैसे लेंगे। देखिए अब वहां पे सिर्फ एक टू डी मैट्रिक्स नहीं है, ये पहली टू डी मैट्रिक्स है, इसके जस्ट पीछे एक और टू डी मैट्रिक्स है, उसके जस्ट पीछे एक और टू डी मैट्रिक्स है।
तो अगर आप ऐसा चूज करते हैं कि भाई ये अपना थ्री क्रॉस थ्री filter है, आप इसको पहले इसके साथ convolution लेते हैं, फिर कुछ वैल्यूज लिखते हैं, ठीक है। तो अब देखिए साइज होगी चार क्रॉस चार, ठीक है। अब आप उसमें वापस इसी filter को कन्वोल्यूट करते, कन्वो, मतलब convolution लेते हैं सेकंड वाली लेयर के साथ, तो अब आपको मिल जाएगी वापस फिर से एक चार क्रॉस चार की मैट्रिक्स। एंड सिमिलरली आप इसी को convolution लेते हैं थर्ड वाले के साथ, तो फिर आपको मिल जाएगी वापस एक चार क्रॉस चार की मैट्रिक्स। इसमें कुछ भी सही या गलत नहीं है, लेकिन आमतौर पे ये माना गया है, जो जो एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, लोगों ने जो प्रोग्राम्स लिखे हैं, लोगों ने जो ट्रेनिंग चलाई है, उसमें ये माना गया है कि ये जो है ये सही तरीका नहीं है। सही तरीका किसको माना गया है, मतलब बेसिकली किसको पाया गया है, अब हम उसकी बात कर लेते हैं। देखिए सही तरीका इसको पाया गया है कि आप थ्री क्रॉस थ्री क्रॉस थ्री का filter बनाइए। तो बेसिकली ये जो नंबर ऑफ चैनल्स हैं ये आपके नंबर ऑफ चैनल्स के बराबर होने चाहिए, ये दोनों इक्वल होने चाहिए। तो अब जो हमारा जो filter है वो बेसिकली देखिए कुछ ऐसा दिखता है। इसमें भी तीन कलर चैनल है, इसमें भी तीन कलर चैनल है। तो अब टोटल इसमें कितने पैरामीटर्स हो गए, देखिए तीन गुणा तीन नौ इसमें, फिर नौ इसमें, फिर नौ इसमें, तो ये सत्ताईस पैरामीटर्स हो गए। इसमें कितने नंबर हो गए टोटल, तो छत्तीस फर्स्ट वाली में है, फिर छत्तीस सेकंड वाली में है, फिर छत्तीस थर्ड वाली में है। अब आप इसका convolution कैसे लेंगे, तो अब देखिए इसी के साथ हमने बेसिकली इसको भी नकार दिया है कि इस टाइप का नहीं होगा। तो आखिर हमारा आउटपुट फिर अब देखिए किस प्रकार का बनेगा, कैसे convolution करेंगे। तो अब देखिए वो जो हम पहले एक प्लेट उठा के यहां रख रहे थे convolution लेने के लिए कि इसके साथ ले लीजिए, अब आप रेड वाले को यहां पे लाएंगे, ग्रीन वाले को यहां पे लाएंगे और ब्लू वाले को यहां पे लाएंगे। तो आप बेसिकली थ्री क्रॉस थ्री रेड पे, थ्री क्रॉस थ्री ग्रीन पे, थ्री क्रॉस थ्री ब्लू पे ये filter उठा के ऐसे कैसे रख देंगे।
तो अब आप कितने मल्टीप्लिकेशंस कर रहे हैं एक साथ? आप कर रहे हैं देखिए नौ तो रेड में, नौ आप कर रहे हैं ग्रीन में और नौ ही आप कर रहे हैं ब्लू में। तो बेसिकली ये हो गया नौ प्लस नौ प्लस नौ, तो ये अब अपने हो गया 27 पैरामीटर्स आपके पास आ गए हैं, ठीक है। तो अब इस फिल्टर में जो पहले हमारे जब कलर्ड नहीं थी, ब्लैक एंड वाइट इमेज थी, तो उसमें पैरामीटर्स थे तीन क्रॉस तीन यानी नौ। अब तीन कलर चैनल्स की वजह से वो हो गए सत्ताईस। तो अब जो आपका आउटपुट आएगा देखिए वो कैसा दिखेगा। अब चूंकि ये सब आपने रेड को कर लिया नौ मल्टीप्लिकेशन और सम लिख दिया, ठीक है। फिर आपने ग्रीन का कर लिए ये नौ मल्टीप्लिकेशन जैसे हम पहले करते थे, एग्जैक्टली जैसे हम पहले करते थे वैसे, और फिर आपने सम लिख दिया, और फिर आपने ऐसे ही ब्लू के लिए करके सम लिख दिया, और अब आपने इन तीनों को भी ऐड कर दिया। तो आपके पास जो फाइनल जो एक चीज आती है वो आती है फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स। और इसी तरीके से हम एक RGB कलर चैनल का convolution लेते हैं। Thank you.